हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। Gk With Nandan Sharma के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज की क्लास के अंदर भारत माँ के महान सपूत सरदार Udham Singh, Saheed Udham Singh Ji के बारे में हम बातचीत करने जा रहे हैं। उनका पूरा जीवन, उनकी शहीदी, उन्होंने किस किस तरीके से क्या क्या काम किया, वो हम सारा इस वीडियो के अंदर देखेंगे। आपको बहुत जानने को मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लास्ट में भारत माता की जय और इनकलाब जिंदाबाद जरूर लिखना। देखते हैं, Saheed Udham Singh का जन्म 26 दिसंबर 1899 को हुआ, 1899 में हुआ और जन्म हुआ सुनाम। और सुनाम कहाँ पर है? पंजाब के अंदर है। और इनके बचपन का नाम था शेर सिंह और इनको Udham Singh के नाम से भी जाना जाने लगा। इनको Udham Singh के नाम से भी जाना जाने लगा, Saheed Udham Singh Ji को। और उसके अलावा हम बात करें तो इनको राम मोहम्मद सिंह आज़ाद के नाम से भी जाना जाता है। राम मोहम्मद सिंह आज़ाद के नाम से भी इनको जाना जाता है। इनके फादर का नाम था टहल सिंह और इनकी माता का नाम था नारायण कौर और ब्रदर का नाम था साधु सिंह। पिता का नाम टहल सिंह, माता का नाम नारायण कौर और ब्रदर का नाम साधु सिंह। लेकिन बदकिस्मत से मदर की डेथ हो जाती है 1901। इनके जन्म से 2 साल बाद ही इनकी मदर का साया इनसे हट जाता है और उसके बाद बदकिस्मत इनका फिर भी साथ नहीं छोड़ती और 1907 के अंदर इनके फादर साहब जिनका नाम था टहल सिंह जी की डेथ हो जाती है और 1901 के अंदर नारायण कौर की डेथ हो जाती है। अब साथ बचा इनके भाई साधु सिंह का। अब जाने को कुछ नहीं, कहाँ जाए, तो इन्होंने 1907 के अंदर अमृतसर में एक ऑर्फनेज, अनाथालय, सेंट्रल खालसा ऑर्फनेज, जिसकी स्थापना 1904 में हुई, जिसको जाना जाता है सेंट्रल खालसा यतीम खाना, सेंट्रल खालसा यतीम खाना, सेंट्रल खालसा ऑर्फनेज, इनके अंदर इन्होंने शरण ली। और जो साधु सिंह है उनका नाम मुक्ता सिंह रखा गया और शेर सिंह का नाम Udham Singh रखा गया और उदय भी रखा गया, उदय, उदय भी रखा गया, Udham Singh भी रखा गया। बहुत ज़्यादा मेहनती थे, लेकिन बदकिस्मत ने यहाँ पर भी इनका साथ नहीं छोड़ा और 1917 के अंदर इनके भाई मुक्ता सिंह एक बीमारी के कारण अचानक से बीमार हुए और मुक्ता सिंह ने भी इनका साथ छोड़ दिया और मुक्ता सिंह जी की भी डेथ हो गई। अब Udham Singh अकेले पड़ गए। 1917 में ही मैट्रिकुलेशन पास करी इन्होंने। 1917 में इन्होंने मैट्रिकुलेशन पास करी और उसके बाद Udham Singh Ji ने आर्मी ज्वाइन करी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़े बेटा, अलग दूसरे देशों में जाकर इन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ा और आर्मी ज्वाइन करी। और आर्मी में जिस रेजिमेंट में थे उस रेजिमेंट का नाम था 32वां सिख पायोनियर्स बेटा। 32वें सिख पायोनियर्स के अंदर इन्होंने आर्मी को ज्वाइन किया और विदेशों के अंदर जाकर ब्रिटिश आर्मी की तरफ से ये लड़े।
लेकिन उस समय क्या था, इंसर्जेंसी का माहौल बना और सन 1919 के अंदर एक एक्ट पास हुआ जिसका नाम है रॉलेट एक्ट। आप सभी जानते हैं सन 1919 के अंदर एक एक्ट पास हुआ जिसका नाम था रॉलेट एक्ट। और रॉलेट एक्ट का विरोध उस लेवल पे देखा जा रहा था कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई उस दौरान जो विरोध था ना, वो सेम विरोध रॉलेट एक्ट में देखा जा रहा था। और अब अंग्रेजों को डर था कि कहीं अठारह सौ सत्तावन वाला माहौल दोबारा से ना बन जाए, इसलिए इन्होंने क्या किया, मतलब सख्ती से पेश आना शुरू कर दिया। और रॉलेट एक्ट का मतलब था कोई भी इंसान पर अगर आपको शक है कि वो क्रांतिकारी एक्टिविटी में है यार वो अंग्रेजों की खिलाफत करता, उसको उठाओ और बिना किसी ट्रायल के, नो वकील नो दलील, उसको जेल में डाल दो। काला कानून भी इसको कहा गया। और 10 अप्रैल 1919 को पंजाब के दो महान क्रांतिकारी सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू, इन दोनों को जेल में डाल दिया गया। इस बात का भारी विरोध हुआ। और 13 अप्रैल 1919 को जब बैसाखी का त्यौहार था और अमृतसर में खूब भीड़ थी, खूब लोग मेले में जमा हुए थे, तो वहीं पर जलियांवाला बाग एक ऐतिहासिक जगह है और जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 को एक सभा को संबोधित कर रहे थे भारत के क्रांतिकारी, और उसमें बहुत सारे लोग उसमें जमा थे। और उस समय क्या हुआ, उन्होंने अंग्रेजों ने इस पे गोलियां चलवा दी। अंग्रेजों ने गोलियां चलवा दी। गोलियां चलवाने में दो नाम आते हैं बेटा। सबसे पहले उस समय वाइसराय थे भारत के, भारत के लॉर्ड चैम्सफोर्ड। भारत के जो वाइसराय थे उस समय वो थे लॉर्ड चैम्सफोर्ड। और माइकल ओ डवायर जो पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, यानी पंजाब की आर्मी के सबसे बड़े अधिकारी थे, जिनका नाम था माइकल ओ डवायर। और अमृतसर के जो ब्रिगेडियर जनरल थे उनका नाम था रेगिनाल्ड डायर बेटा। अमृतसर के जो सेना के जो रेगिनाल्ड डायर जो थे वो ब्रिगेडियर जनरल थे, यानी छोटी पोस्ट पे थे। और बड़ी पोस्ट पे कौन थे तो आपने बताना है लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ पंजाब, ठीक है। और गोली चलाने का आदेश माइकल ओ डवायर की मतलब आदेश पे किसने दिया, रेगिनाल्ड डायर ने दिया, ठीक है। और ऐसे में क्या हुआ, एक बड़ी भीड़ पर ताबड़तोड़ गोलियां चलानी शुरू कर दी और उसमें बहुत सारे लोग जो है बेकसूर लोग मारे गए। और कहा जाता है उस दौरान दो कहानियां हैं। ऐसा कहा जाता है कि उस दौरान ये अनाथालय की तरफ से, यतीम खाना की तरफ से पानी की सेवा कर रहे थे। और एक में ये कहा गया है कि इस भीड़ में वो भी घायल हुए थे और सारी रात उनके बीच में पड़े रहे थे, जो डेथ बॉडीज के बीच में रहे थे। और सुबह जब इनको होश आया तो देखा तो मतलब एक प्रकार से दिल दहलाने वाला दृश्य आप फोटो में देख पा रहे हो। ये सेम दृश्य लोगों की लाशों का वहां पड़ा था। तो जैसा भी हो, जब इन्होंने ये सारा देखा इनका दिल पसीज गया और इन्होंने कसम खा ली कि जब तक मैं इनके गुनाहगारों को सजा ना दिलवा दूंगा तब तक मैं फ्री नहीं बैठूंगा। तो उसमें viceroy Lord Chelmsford, lieutenant governor of Punjab, असल में दोषी यही था, माइकल ओ डवायर दोषी था। और रेगिनाल्ड डायर उसमें ब्रिगेडियर जनरल था, उसमें मौके पे यही मौजूद था। और इसके बाद में अंग्रेज जब खिलाफत हुई, अंग्रेजों ने हंटर कमीशन भी बैठाया कि इन्वेस्टिगेट कीजिएगा जलियांवाला बाग मैस्कर। लेकिन जलियांवाला बाग मैस्कर इन्वेस्टिगेशन में कुछ ज़्यादा बना नहीं।
और इसको रेगिनाल्ड डायर को मतलब आज़ाद छोड़ दिया गया और इसको वापस इंग्लैंड भेज दिया गया, ठीक है ना। और इस दौरान भारत में बड़ा विरोध हुआ। 1919 के अंदर ही जो है अप्रैल के महीने में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी उपाधियां वापस कर दी, महात्मा गांधी ने अपने सारे टाइटल वापस कर दिए। लेकिन जो Udham Singh जी थे, इनके दिल में एक अलग ही दर्द था। इस बात को लेकर 1924 को ये मैक्सिको से होते हुए यूएसए चले गए, यानी इलीगली गए थे, मैक्सिको से होते हुए ये यूएसए में गए और यूएसए में कहां पर सैन फ्रांसिस्को गए और ये एक्टिव मेंबर बन गए गदर मूवमेंट के। गदर पार्टी लाला हरदयाल, सोहन सिंह भकना, ठीक है, इन्होंने स्थापित करी थी। और गदर मूवमेंट का जो एपी सेंटर था, मुख्य जो सेंटर था वो सैन फ्रांसिस्को था। गदर पार्टी के जितनी भी एक्टिविटी थी, सारी की सारी एक्टिविटी सैन फ्रांसिस्को से ही रेगुलेट होती थी और सैन फ्रांसिस्को एपी सेंटर था गदर मूवमेंट का। और आपने बताना 1924 के अंदर मैक्सिको से होते हुए ये यूएसए में सैन फ्रांसिस्को गए और एक्टिव मेंबर बन गए गदर मूवमेंट के। और मैं अब आपको बता दूं, ये तीन साल तक 1924 से लेकर 1927 तक लगातार तीन साल कहां पे रहते हैं, ये रहते हैं यूएसए के अंदर और अलग अलग काम करते हैं, कहीं कारपेंटर का काम करते हैं, कहीं इंजीनियर का काम करते हैं। और देखो, he lived three years in USA और worked in San Francisco, Detroit, Chicago, New York, अलग अलग शहरों में ये क्या करते हैं, काम करते हैं। और इसके अलावा खास बात, हॉलीवुड मूवी में भी काम किया इन्होंने और हॉलीवुड मूवी का नाम एलिफेंट बॉय और द फोर फेदर्स, ठीक है, द फोर फेदर्स और एलिफेंट बॉय नामक हॉलीवुड मूवी में भी काम किया। तो ऐसा कह सकते हैं मल्टी टैलेंटेड पर्सन थे Saheed Udham Singh जी। और इस दौरान इन्होंने अपनी पार्टी भी बनाई और पार्टी का नाम रखा आजाद पार्टी। और Udham Singh जी ने इनलिस्टेड किया अपने आप को कारपेंटर, सीमैन, अपने आप को कारपेंटर जो है इनलिस्टेड किया, सीमैन इनलिस्टेड किया और एक अमेरिकन शिपिंग कंपनी में काम किया इन्होंने, जिसका नाम क्या था बेटा, आपने बताना है, पोर्टो रिकन नॉम दे गोरे ऑफ फ्रैंक ब्राजील बेटा। और इन्होंने बहुत सारे देशों की यात्रा करी, जिसमें इटली है, जर्मनी है, पोलैंड है, ईरान है, हांगकांग है, यानी चार महाद्वीपों की यात्रा करी और अपने आप को कारपेंटर सीमैन की तरफ भी नौकरी करी। आ, उसके अलावा बहुत सारी कार कंपनी में भी इन्होंने काम किया। उसके अलावा इन्होंने जो मतलब हॉलीवुड मूवी में भी काम किया और मूवी का नाम मैंने आपको बताया एलिफेंट बॉय और फोर फेदर्स। उन्नीस सौ सत्ताईस में Udham Singh जी वापस भारत आए और 30 अगस्त उन्नीस सौ सत्ताईस को इनको अरेस्ट कर लिया गया अमृतसर के अंदर। और क्योंकि आर्म्स एक्ट यानी इनके पास हथियार पकड़े गए, कुछ गदर पार्टी के न्यूज़पेपर पकड़े गए और इनको एंटी ब्रिटिश एक्टिविटी के तहत गिरफ्तार किया गया और पाँच साल की सजा इनको सुना दी गई, जेल भेज दिया गया। और ये बहुत बड़े, जहां पर भी जाते सबको अपना मित्र बना लेते, सभी कैदियों को मित्र बना के और क्रांतिकारी एक्टिविटी के लिए लगा देते। इसलिए टाइम टू टाइम इनका जेल जो है वो बदल दिया जाता था, टाइम टू टाइम इनका जेल जो था वो बदल दिया जाता था। और ऐसे में इनको एक बार मियां वाली जेल में शिफ्ट किया गया और वहां पर इनकी मुलाकात होती है भारत के महान सपूत शहीद भगत सिंह से।
और भगत सिंह से जल्दी घुल मिल जाते हैं और इतना प्रभावित होते हैं भगत सिंह से, भगत सिंह को अपना गुरु मान लेते हैं और भगत सिंह की फोटो अपनी जेब में रखते हैं। और भगत सिंह अपना गुरु मानते करतार सिंह सराभा, जिन्होंने वो लाइन लिखी थी, हिंदवासियों रखना याद सानू किते दिलों ना भुला देना, ठीक है ना। ये छोटे छोटे उम्र के भारत माँ के सपूत आपस में मुलाकात करते हैं। भगत सिंह से मुलाकात होती है मियांवाली जेल के अंदर और ही कंसिडर भगत सिंह हिज गुरु, और इसकी फोटो, भगत सिंह की फोटो जो है वो अपने वॉलेट में रखते हैं, ठीक है। भारत के हर बच्चे को इन क्रांतिकारियों के बारे में पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो ये अपनी बदकिस्मती है। इन्होंने अपने पर्सनल जीवन को दांव पे लगा के भारत माँ की सेवा करी, हमें इनके बारे में जानना चाहिए। 1931 के अंदर ये जेल से छूट जाते हैं और दो साल बाद ये चले जाते हैं इंग्लैंड। 1933 में वापस इंग्लैंड चले जाते हैं और सात साल तक इंग्लैंड में रहते हैं। अलग अलग देशों की यात्रा करते हैं, अलग अलग जगह पर जाकर प्रचार प्रसार करते हैं, गदर मूवमेंट का, भारत की आज़ादी का प्रचार प्रसार करते हैं। और आखिर में 13 मार्च 1940 की बात है, आखिर वो दिन आ गया और दिन का नाम क्या था बेटा? दिन था बेटा 13 मार्च 1940। और एक ज्वाइंट मीटिंग होती है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन और सेंट्रल एशियन सोसाइटी, और उसको बोला जाता है royal society of Asian affairs. और एक कैक्सटन हॉल है लंदन के अंदर, वहां पर अंग्रेजों की मीटिंग होती है। इस मीटिंग के अंदर Saheed Udham Singh किताब के अंदर रिवॉल्वर को छुपा के लेके जाते हैं। इस मीटिंग के अंदर जो अपने Udham Singh जी है ये लेके जाते हैं क्या, तो आप सभी ने बताना है बेटा, एक पिस्टल, और वो किताब की कटिंग करके उस पिस्टल को लेके जाते हैं। और ऐसे में अगर आप बात करें जाने के बाद में ये काफी, ऐसे नहीं कि सिर्फ Udham Singh जी माइकल ओडवायर को ही मारते, इनको तो जाते ही दो गोलियां पास में जाके इनको दो गोलियां मार दी और ये हाथों हाथ बस हेराम कह गया। और माइकल ओडवायर जो था उनको Saheed Udham Singh ने फायर किया, दो गोलियां मारी और ये हाथों हाथ ही जो है चल बसे। उसके अलावा और अंग्रेज अधिकारियों पर गोलियां चलाई और इसके बाद भागे नहीं, अपने आप को सरेंडर कर दिया। और इनका नाम पूछा गया, बताइए आपका नाम क्या है, तो इन्होंने अपना नाम बताया राम मोहम्मद सिंह आजाद। इन्होंने सारी कम्युनिटी को साथ लेके चले, राम मोहम्मद, राम मोहम्मद सिंह आजाद इनका नाम बताया। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है इनका नाम, तो शेर सिंह भी इनका नाम था, Udham Singh उदय, और उसके अलावा राम मोहम्मद सिंह आजाद इनका नाम था। और माइकल ओडवायर को मारा लंदन में जाके कैक्सटन हॉल के अंदर, और वहां से भागे नहीं। और 31 जुलाई, और अंग्रेज चाहते थे जल्दी से जल्दी इनको फांसी दी जाए ताकि इनकी जो एक्टिविटी है या इनकी जो जीवन गाथा है वो किसी तक ना पहुंचे और क्रांति ज्यादा ना फैले। 31 जुलाई 1940 को पेंटोनविले जेल के अंदर इनको फांसी दी गई। और उसके बाद में 31 जुलाई 1940 को फांसी दी गई लंदन के पेंटोनविले जेल के अंदर। और इनके जो अस्थियां हैं 1974 अगस्त के महीने में भारत लाई गई, यानी इनकी डेथ के, इनकी शहीदी के 34 साल के बाद इनकी अस्थियां भारत में लाई गई 1974 के अंदर। और ध्यान से सुनिए सारे, उसके बाद में पूरे रीति रिवाज के साथ कंबोज थे ये, पूरे रीति रिवाज के साथ हिंदू, मुस्लिम, उसके अलावा हर रीति रिवाज के साथ सिख, इनका जो अंतिम संस्कार किया गया। और इनका जो अगर बात करें, इनके अंतिम संस्कार के बाद जहां पर इनका जन्म हुआ सुनाम के अंदर, सुनाम का नाम बदल के किया गया सुनाम उधम सिंह वाला, इनके गांव का नाम सुनाम उधम सिंह वाला कर दिया गया। उत्तराखंड में मायावती सरकार के द्वारा उधम सिंह नगर एक डिस्ट्रिक्ट का नाम किया गया। उसके अलावा एक स्टैचू जलियांवाला बाग में भी इनका जो, इनकी अस्थियों की जो राख है ना, वो भी कहां पर रखी हुई है, जलियांवाला बाग के अंदर। और जलियांवाला बाग के गेट के ऊपर statue of Saheed Udham Singh installed by International Sarv Kamboj Samaj at the main entrance of Jallianwala Bagh Amritsar on 13 March 2018। और इस स्टैचू को अनवेल किया गया था भारत के होम मिनिस्टर, जिनका नाम था राजनाथ सिंह, 2018 की बात कर रहा हूं मैं। और इन पर सरदार उधम एक फिल्म भी बनी है, उसको देखिएगा ताकि आपको पता चले सरदार उधम सिंह की जीवनी के बारे में। और ये फोटो तब की है जब उधम सिंह जी को जब इन्होंने मार दिया था माइकल ओडवायर को, उसके बाद इनको कैद करके ले जाया जा रहा था। देखो कितनी खुशी है, कितनी संतुष्टि है इनके मुख पे, ठीक है ना, यानी बिल्कुल भी डर नहीं है। और इनको ये था कि मैंने अपना जो कर्तव्य था भारत माँ के लिए, उसने बहुत सारे लोगों को मारा और उसको लगा कि मैं बच के बैठ जाऊंगा लंदन में, लेकिन नहीं, उसने पंगा एक पंजाबी से लिया था, ठीक है ना। तो शहीद उधम सिंह जी ने उसको मारा। और देखो शहीद उधम सिंह जी के लिए कुछ लाइनें हैं कि उधम सिंह की प्रतिज्ञा से कांप उठा वह कायर था, और था वह कोई और नहीं बल्कि जनरल डायर था। और भारत से लंदन जाकर फिर थककर आंख मिचोली से उधम सिंह ने जनरल डायर को भून दिया था गोली से, उधम सिंह ने जनरल डायर को भून दिया था गोली से। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप भारत माता की जय, शहीद उधम सिंह जी के बारे में जरूर कुछ लिखिएगा। और भारत माँ का सपूत 31 जुलाई 1940 को जो है अपनी शहीदी को प्राप्त कर गया। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.